दोस्तों e-commerce website पर shopping करने का trend हमारी देश में बहुत तेजी से बढ़ रहा है खरीदारों को नया platform तो मिला ही है साथ ही साथ छोटे बड़े sellers को भी अपने product बेचने का नया channel बिल गया है Amazon इंडिया के online store पर धाई करोर से जादा products है वहीं एक लाग से जादा sellers हैं जो Amazon के साथ अपना business कर रहे हैं आज हम बात करेंगे कि इसी Amazon company के साथ जुड़ कर कैसे आप अपना खुद का business शुरू कर सकते हैं Amazon आपको मौका दे रहा है Amazon के साथ जुड़ कर Amazon EG stores खोलने का तो आप कैसे अपने area में Amazon EG store खोल सकते हैं क्या-क्या requirements हैं कैसे आप आविदन कर सकते हैं और कितना आपको profit होगा ये सारी बाते आज़न डिस्क्राइब करेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं नवश्या दोस्तों मैं विदिशा चोदरी व्यापार मंच में आपका स्वाधत करती हूँ अगर आप हमारे चनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चनल को सबस्क्राइब करतीजी और साथी प्रेस करतीजी इस बेल आइकन को भी जिससे हमारी लेटिस्ट वीडियो की सारी नोटिफिकेशन्स आपको लेती रहें दोस्तों जब आप अपना खुद का Amazon Easy Store अब आप खोल सकते हैं और वो भी आप अपने खुद के एरिया में यानि कि आपको कहीं रिलोकेट करने की भी ज़ुरत नहीं है Amazon के Easy Stores खोल कर आप Amazon के कस्टमर्स को हेल्प कर सकते हैं ओनलाइन शॉपिंग करने में और इसकी साथ साथ आप Amazon की डिलीवरीज भी मेंटेन कर सकते हैं आईए सबसे पहले जानते हैं कि ये Amazon Easy Stores है क्या दोस्तों Amazon Easy Store basically Amazon की शॉप है बड़े बड़े शैरों की लोग ओनलाइन शॉपिंग करने में जितने कमफर्टेबल होते हैं छोटे शैरों की लोग या रूरल एरियास की लोग उतने ओनलाइन शॉपिंग में कमफर्टेबल नहीं होते तो ये online easy stores उन लोगों की मदद करने के लिए है जो online shopping में comfortable नहीं है जो touch and feel shopping यानि की पहले product देखो फिर खरेदो वाले situation में अभी भी deal करते हैं उन लोगों को comfortable feel कराने के लिए Amazon में Amazon easy stores खोले हैं Amazon easy stores पर customers products का demo ले सकते हैं और फिर वहीं बैठ कर उस product का online order कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि आप customers website के साथ साथ Amazon easy stores से भी अपनी सामन products जो हैं वो खरीच सकते हैं और इस shopping में Amazon easy stores आपको पूरी assistance देंगे आईए आप जानते हैं कि Amazon easy stores आप क्यों ले और इसे लेने की क्या-क्या फाइदे हैं अगर आप एक entrepreneur हैं या फिर आप एक entrepreneur बनना चाहते हैं तो easy store आपके लिए एक बहुत ही बहितरिन option है एक सफ़र entrepreneur बनने की शुरुवाद वो भी बहुत कम investment के साथ ये मौका आपको Amazon दे रहा है दूसरा आपको income भी अच्छी होती है Amazon easy store open करके आपको sales पर तो एक बढ़िया commission offer होता ही है इसकी साथ साथ आपको कुछ incentives भी offer किये जाते हैं और इसकी साथ साथ आप Amazon के delivery partner बनकर delivery भी manage कर सकते हैं और उससे भी बढ़िया पैसा कमा सकते हैं और तीसरा benefit ये है कि Amazon easy store बहुत कम investment से शुरू हो जाती है तो Amazon easy store खोलने के लिए आपको बहुत जादा पैसो की ज़ुरत नहीं है तो अगर आप भी कोई ऐसा business idea तलाश रहे हैं जो आपको एक सफर entrepreneur बनने का मौका दे वो भी बहुत कम लागत में तो Amazon easy store आपके लिए ही है आई आप जानते हैं कि अगर आप Amazon easy store खोलते हैं तो आपको कितना commission मिलेगा यानि कि कितना आपको profit हो सकता है दोस्तो Amazon की तरख से आपको products की sales पर एक fix commission की तोर पर 12% तक का commission दिया जाता है ये commission product to product vary करता है बट maximum side पर 12% का commission आपको दिया जाता है इसके साथ साथ आपको बड़िया incentives भी दिये जाते हैं और अगर बात करें कि एक easy store monthly कितना कमा लेता है तो दोस्तो Amazon Great India Festival 2019 जो लास्ट एर हुआ था उसके दोरान Amazon के easy stores ने 1.4 lakh तक की monthly कमाई की है तो लास्ट एर जब इतनी कमाई की है तो अब आप खुदी idea लगा लीजे कि Amazon easy store आपके लिए कितनी अच्छी income generate कर सकता है और इस commission और incentive की साथ साथ आप delivery services दे कर और भी ज़्यादा income generate कर सकते है आईए हम जानते हैं कि कितनी लागट आएगी आपको Amazon easy store खुलने के लिए दोस्तो लागट के बारे में जैसा कि हम आपको starting सही बता रहे हैं कि Amazon easy store बहुत कम लागट के साथ खुल जाता है तो एक Amazon easy store खुलने में लग बग तीन लाग रुपे का खर्च आता है तीन लाग रुपे की investment के साथ आप अपना Amazon easy store खुल सकते हैं है ना double dust idea इतनी कम investment के साथ आईए दोस्तो आप जानते हैं कि Amazon easy store की advantages क्या है दोस्तो Amazon easy store से online shopping को बढ़ावा मिलेगा जो नए customers हैं जो online shopping करने में थोड़ा डरते हैं या थोड़ा hesitate करते हैं उनको एक assistance मिलेगी तो वो भी comfortably online shopping कर पाएंगे और इस तरह से Amazon क्या online customer base और भी जादा बढ़ेगा Amazon easy store पर products का demo भी मिलेगा तो इससे customers touch and feel and buy वाली feeling भी मिलेगी आप product को देख सकते हैं उसका demo ले सकते हैं फिर वहीं easy store में बैटकर आप order कर सकते हैं product आपके घर पर deliver हो जाएगा Amazon easy store सको delivery and pick up की facility भी मिलती है और सबसे खास बात Amazon easy store पर भी shopping आप online ही करेंगे तो इसलिए आपको Amazon easy store खोलने के लिए कोई बहुत जादा stock रखने की जूरत नहीं है आपको सिर्फ demo products रखने हैं बाकी कोई और stock की तो जूरत ही नहीं है क्योंकि आपकी यह customer आएगा बैठेगा प्रोड़क्ट करण हो लेगा प्रोड़क्ट ओडर करेगा और प्रोड़क्ट सीधा seller की तरफ से बायर के घर पर deliver हो जाएगा stock कम है इसलिए investment भी कम है आईए आप बात करते हैं eligibility की Amazon easy store खोलने के लिए eligibility की idea क्या है दोस्तों Amazon easy store खोलने के लिए आपकी जो age है वो 20 साल से 15 साल के बीच में होनी चाहिए यानि कम से कम 20 साल और जादर से जादर 45 साल आपकी जो educational qualification है आप कम से कम 12 पास यानि 10 प्लस 2 का आपके पास पढ़ाई का क्रेडिलिया होना चाहिए आपको computer अच्छे से चलाना आना चाहिए computer operate करने में आपको अच्छी knowledge होनी चाहिए आप जहां पर खोलना चाहते हैं उस store का size कम से कम 200 स्क्वार फिट का होना चाहिए store जो है वो ground floor पर होना चाहिए और उसकी location भी अच्छी होनी चाहिए centralized location पर होना चाहिए अच्छे से आनी चाहिए आईए अब बात करते हैं कि कैसे आप आविदर कर सकते हैं दोस्तों समय समय पर amazon easy store की अलग-अलग locations पर requirements निकलती रहती है जैसे कि अभी current के अगर बात करें तो आंधरपरदेश, तेलंगाना और कर्णाटक states के लिए वेकिंसी निकली हुई है तो अगर आप इन states से बिलोंग करते हैं तब तो आप immediately apply कर दीजिए लेकिन अगर आप बागी के states से बिलोंग करते हैं तो आप समय समय पर amazon की website चेक करते रहिए और जब आपके area में requirements आए तब आप आविदर कर सकते हैं दोस्तों amazon के easy store जो है वो third party open कराती है third party की सारी retails आप इस link पर जाकर देख सकते हैं आईए अब जानते हैं कि आवेदर कैसे कर सकते हैं दोस्तों आवेदर करने का direct link मैंने नीचे description box में डाल दिया है आप direct महाँ पर click करके भी आ सकते हैं या फिर आप google में type करिए amazon easy store और आप direct इस link पर आ सकते हैं यहाँ पर आपको register hair का ये option मिलेगा आपको इस पर click करना होगा जब आप register hair पर click करेंगे तो आपके सामने ये कुछ questions एक form के रूप में खुल कर आ जाएगे ये questions बहुत easy हैं आप खुद से इनका answer दे सकते हैं आपको किसी भी तरह की help की कोई ज़रत नहीं है जैसे की सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है अपना नाम जब आप डालनेंगे उसके बाद next column में आपको अपना mobile number देना होगा next column में आपको अपनी email id डालनी होगी इसके बाद आप अपनी location डालेंगे जिस भी mandal के लिए आप apply कर रहे हैं वो आप यहाँ पर डालेंगे और फिर उसके बाद आपको अपनी age बतानी होगी age आप अपनी यहाँ पर mention करतेंगे age mention करने के बाद next column में आप अपनी education qualification जो है वो select करेंगे जो भी आपकी educational qualification होगी आप उसको tick कर दीजे इसके बाद अगर आपके पास कोई work experience है तो आप वो mention कर दीजे और फिर आपको बताना होगा कि आपको Amazon Easy Store के बारे में कैसे बता चला आपको newspaper advertisement से बता चला, website edit मतलब कहां से आपको किस तरीके से इसके बारे में जानकारी हुई वो आप option select कर दीजे इसके बाद आपको ये बताना होगा कि Amazon Easy Store की franchise अगर आपको मिल जाती है तो उसको phone run करेगा उसको आप खुद run करेंगे या आपका family member चलाएगा या फिर आपको staff hire करने वाले हैं ये बताने के बाद आपको नीचे अपना complete address देना होगा आपका address communication address होना चाहिए जिस पर आपसे communication की जा सके फिर last में आपको बताना होगा कि क्या आपका कोई और business भी है अगर आपको और business भी करते हैं तो आप यहाँ पर yes पर click कर दीजेए अगर नहीं करते हैं तो आप लोपर click कर दीजे इसके बाद आपको इस arrow पर click करना है जैसे ही आप इस arrow पर click करेंगे आपके सामने एक आखरी सवाल आएगा इसमें आपसे amazon की तरफ से पूछा जाएगा कि आप amazon easy store क्यों खोलना चाहते हैं और आपकी amazon easy store से क्या expectations है यहां पर आप एक अच्छा सा answer लिख दीजे और उसके बाद आपको फिर next arrow पर click करना है जैसे ही आप next arrow पर click करेंगे आपका application successfully submit हो जाएगा और आपका आवेदन जो है वो पूरा हो जाएगा इसके बाद amazon की तरफ से तीन working दिन में three working days के अंदर अंदर आपको reply आ जाएगा अगर आपको amazon easy store मिल सकता है तो वो आपको reply आ जाएगा और अगर किसी वज़े से आपको नहीं मिल सकता तो वो भी reply आ जाएगा तो दोस्तो इस तरीके से आप amazon के साथ जोड़ कर अपना खुद का amazon easy store खोल सकते हैं और customers की online shopping में मदद करने के साथ साथ एक अच्छी खासी income अपने लिए generate कर सकते हैं तो दोस्तो उमीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को जादा से जादा लाइक कर दीजे अपने रोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजे एन हाँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी स सब्सक्राइब कर दीजे थैंक यू